श्रीलंका दौरे पर भारतीय क्रिकेट टीम को वनडे सीरीज के तीसरे मैच में 110 रन से करारी हार मिली। इसके साथ ही टीम इंडिया ने दो माइनस शून्य से यह सीरीज गंवा दिया। भारतीय टीम के पास मौका था कि वो सीरीज में बराबरी करें, लेकिन खराब बल्लेबाजी ने भारतीय टीम को पूरी तरह से एक्सपोज कर दिया। इस टीम में viratkohli और rohitsharma जैसे बल्लेबाज भी श्रीलंकाई गेंदबाजों के आगे संघर्ष करते हुए दिखे। ऐसे में आइए जानते हैं श्रीलंका दौरे पर वनडे सीरीज में मिली हार के ये पांच जिम्मेदार खिलाड़ियों के बारे में। आईसीसी वनडे विश्व कप 2019 के बाद टीम इंडिया के लिए अपना पहला 50 ओवर फॉर्मेट का मैच खेल रहे viratkohli भी श्रीलंका दौरे पर बुरी तरह से फ्लॉप रहे। viratkohli तीन मैचों की इस सीरीज में सिर्फ अट्ठावन रन बना सके, जिसमें उनका सर्वोच्च स्कोर सिर्फ 24 रन का रहा। श्रीलंका जैसी कमजोर टीम के खिलाफ viratkohli का नहीं चलना भी भारतीय टीम को सीरीज में हार के रूप में भुगतना पड़ा। गौतम गंभीर की कोचिंग में कोलकाता नाइट राइडर्स के कप्तान श्रेयस अय्यर की भी वनडे सीरीज के लिए श्रीलंका दौरे पर वापसी हुई थी। इस दौरे पर अय्यर बिल्कुल भी अपने लय में नजर नहीं आए। अय्यर को तीनों मैचों में खेलने का मौका मिला, जिसमें वो सिर्फ 38 रन बना सके। श्रेयस की वनडे में ये सबसे घटिया प्रदर्शन में से एक रहा। उनकी इस खराब बैटिंग के कारण ही टीम इंडिया को श्रीलंका के खिलाफ वनडे सीरीज गंवानी पड़ी। तीन वनडे मैचों की सीरीज में केएल राहुल को दो मैचों में खेलने का मौका मिला था। इन दोनों ही मैचों में राहुल ने बुरी तरह से निराश किया। केएल राहुल दो मैचों में सिर्फ 31 रन का स्कोर खड़ा कर पाए, जिसमें वो एक मैच में तो शून्य पर आउट हो गए थे। इसी कारण से उन्हें तीसरे वनडे मैच के प्लेइंग 11 से बाहर रखा गया। श्रीलंका के खिलाफ वनडे सीरीज में सबसे ज्यादा किसी खिलाड़ी ने अगर निराश किया तो वो शिवम दुबे रहे हैं। शिवम दुबे को तीनों वनडे मैचों की सीरीज में एक फास्ट बॉलर ऑलराउंडर के तौर पर मौका दिया गया था, लेकिन वो बॉलिंग और बैटिंग में दोनों में फुस हो गए। बैटिंग में वो सिर्फ 34 रन बनाए, जबकि बॉलिंग में उनके खाते में एक विकेट आया। श्रीलंका दौरे पर ऋषभ पंत उन चुनिंदा खिलाड़ियों में से एक थे जिन्हें वनडे और टी बीस दोनों में मौका दिया गया था। शुरू के दो मैचों में बाहर बैठने के बाद पंत को तीसरे मैच में मौका मिला था, लेकिन उन्होंने इसे गंवा दिया। तीसरे वनडे में पंत सिर्फ छह रन ही बना सके। यही कारण है कि भारतीय टीम को वनडे सीरीज गंवानी पड़ गई।